Hello friends, Tech AjaY YouTuber में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में जैसे आप अपना जो था फ़ोन में bsnl में 4G चलाना चाहते हैं तो इस तरह से कम्प्लीटली आप अपने bsnl में 4G चला सकेंगे। जैसे देख सकते हैं फ्रेंड, विद प्रूफ के साथ हमारा bsnl में 4G network आ चुका है और आप भी अपने bsnl में 4G network में लाना चाहते हैं, लेकिन जैसे आप डाटा ऑन कर दें तो कुछ इस तरह से आपका 4G में चलता है, ये एच प्लस में 3G में चलता है। जो देख सकते हैं यहाँ से जैसे हम डाटा ऑन कर चुके हैं तो हमारा एच प्लस में चल रहा है। और फिर आप भी अपने जो होता है फ़ोन में एच प्लस चला रहे हैं और आप उसको 4G में चलाना चाहते हैं bsnl के सिम को, तो इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखने के बाद बिल्कुल आसान तरीके से चला सकते हैं। जैसे फ्रेंड आपका एच प्लस में चलता है या 3G में चलता है, तो जैसे यूट्यूब एप्लीकेशन या कुछ भी चलाते हैं तो आपका स्पीड नहीं देता है फ़ोन, और आपका जो होता है नेट सही वर्क करता है लेकिन आपका एच प्लस में चलता है। तो फिर आप अपने फ़ोन में 4G में लाना चाहते हैं, 4G में नेटवर्क चलाना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखने के बाद आप अपने फ़ोन में बिल्कुल आसान तरीके से 4G में चला सकेंगे। जैसे इस पर प्रेस किए रहेंगे तुरंत यहाँ से डायरेक्ट आ जाएंगे। सिम स्लॉट वन में होना चाहिए आपका, जो देख सकते हैं सिम वन में हमारा एक ही सिम है, तो सिम स्लॉट वन में है तो उस पर हम सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे सेलेक्ट करेंगे उसके ऊपर से यहाँ से बैक हो जाएंगे। बैक होने के बाद देख सकते हैं हमारा सेलेक्ट सिम स्लॉट वन में, जैसे बाइक देवे आप सेटिंग से करना, उस पर क्लिक करने के बाद नहीं आ रहा तो जैसे सेटिंग में आ जाएंगे तो यहाँ से नेटवर्क इंटरनेट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको नीचे आ जाना है। जो देखते हैं आपको शो करेगा सिम कार्ड मोबाइल नेटवर्क, इस पर आपको क्लिक करना है। सिम वन स्लॉट पर ऑप्शन क्लिक करना है, आपको फोर जी कर लेना है। जैसे फोर जी कर लेंगे, जैसे आपका फाइव जी रहेगा तो फोर जी कर लीजिएगा, थ्री जी रहेगा तो फोर जी कर लीजिएगा। उसके पर फिर आपको क्या करना है, यहाँ से आपको बैक हो जाना, होम पे आ जाना। उसके पास फिर से अपने मोबाइल को डाटा जब ऑन करेंगे तो आपके फ़ोन में फोर जी का नेटवर्क आ जाएगा। बाय the way आपका यहाँ से जैसे डाटा ऑन कर देते हैं फोर जी का नेटवर्क नहीं आता है, एच प्लस या थ्री जी का नेटवर्क आता है। इस तरह से फ्रेंड तब भी, भी प्रॉब्लम हो रही है तो फिर से आपको क्या करना पड़ेगा, एक सेटिंग और अप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ से आपको देख सकते हैं ऊपर में आपको स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे या सेटिंग को ओपन करेंगे। जो देख सकते हैं यहाँ से हम सेटिंग को ओपन करेंगे। जैसे सेटिंग को ओपन करेंगे तो यहाँ से आप अपने जो होता है ए पी एन में देख सकते हैं आपको शो करेगा इंटरनेट सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है, नेटवर्क इंटरनेट ऑप्शन पर। उसके ऊपर फिर यहाँ से आपको सिम कार्ड ऐसे मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपका शो कर देगा, जो देख सकते हैं ए पी एन का ऑप्शन है। जैसे यहाँ से देख सकते हैं सेट कर चुके हैं फोर जी पर तो इसको फाइव कर देगा। उसके पर फिर यहाँ से आपको शो करेगा जो देखते हैं एक्सेस पॉइंट नेम का, जो देखते हैं आपको जब आएंगे सिम कार्ड पर तो यहाँ से आप जैसे ही उस पर देखते हैं फोर जी आ चुका है, नहीं आ रहा तो स्क्रॉल करके नीचे आना है। जैसे देखते हैं हमारा यहाँ से सिम वन स्लॉट वन में है और यहाँ से हम सेट कर चुके हैं फाइव जी, तो इस तरह से फिर फाइव जी कर लेना है। उसके बाद फिर यहाँ से देखते हैं ऑप्शन में ए पी एन का, ए पी एन ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ से थ्री डॉट का ऑप्शन ऊपर में है, उस पर क्लिक करेंगे। उसके पास तुरंत यहाँ से जब क्लिक कर लेंगे तो उसके पास फिर यहाँ से आपको अपने ए पी एन को रीसेट कर लेना है। जो उससे क्या होगा, आपका डाटा लॉस नहीं होगा। और जैसे रीसेट कर लेंगे उसके पास फिर आप अपने मोबाइल में चेक कर लीजिएगा कि आपका five G network four G आया कि नहीं। तो देख सकते हैं फ्रेंड हमारा फोर जी नेटवर्क आ चुका है। और बाय the way आपको फोर जी नेटवर्क नहीं आता तो यहाँ से अपने मोबाइल को पावर बटन को दबाइएगा बंद करने के बाद फिर से आपको ऑन कर लेना है। जो देख सकते हैं पावर बटन को जैसे दबाएंगे तो यहाँ से रिबूट रिस्टार्ट, तो जैसे फ्रेंड रिबूट करेंगे तो आपका फ़ोन बंद होगा, उसके ऊपर चालू होगा और स्टार्ट पर ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो होता है तुरंत बंद हो चालू हो जाएगा फ़ोन। तो उसके पास फिर से आप डाटा ऑन करेंगे, फोर जी नेटवर्क आ जाएगा। उस तरह से नहीं आता तो फिर आप अपने मोबाइल के जो होता है customer care SIM one SIM one slot one में लगाए हो तो कस्टमर केयर से बात करेंगे। जैसे आपका bsnl का सिम होगा तो आपके एरिया में फोर जी नेटवर्क है कि नहीं, तुरंत आपके जो होता है कस्टमर केयर बता देंगे। जो देखते हैं इस तरह से हमारा फोर जी एरिया में है और यहाँ से हमारा जो होता है एच प्लस में चला तो हम फिक्स कर चुके हैं। और जैसे आप फोर जी में चलाएंगे तो आप कुछ भी चलाएंगे तो इस तरह से आपका फ़ोन स्पीड देगा और हंड्रेड परसेंट आपका इस तरह से नेट चलेगा। तो देख सकते हैं फोर जी में नेट चल रहा है। इस तरह से आप अपने bsnl me 4g में चलाना चाहते हैं, थ्री जी चल रहा है, बिल्कुल आसान तरीके से चला सकते हैं। वीडियो शुरू से लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।